हेलो दोस्तों मैं हूँ खिलेंदर सिंग और आपका स्वागत है पार्ट 6 में आज हम इसमें सीखेंगे कुछ एडवांस कोड के बारे में जो कि दोस्तों हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि मेजर और माइनर कोड किस तरीके से हम प्ले करेंगे और उसका रिलेशन किस तरीके से हम आसानी से जान जाएंगे और कुछ जो एडवांस कोड हैं हम इस वीडियो में सीखेंगे तो वो कुछ एडवांस कोड दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जो कि diminished, sus2, sus4, augmented और minor 7th और major 7th होते हैं दोस्तों जिनका उपियोग हम किसी गानों में extra जो sound effect होता है उसके लिए किया जाता है दोस्तों तो सबसे पहले हम चलते हैं diminished code के बारे में जानते हैं बहुत ही आसान तरीकों से आप counting के हिसाब से जान जाएंगे कि diminished code होता क्या है तो देखते रहे हमारा पूरा वीडियो, सबसे पहले हम जानेंगे diminished code तो दोस्तों हमने अपने पिछले वीडियो में यहां से code को बताया था पकड़ने का जो system है, यहीं से हमने one count किया था आप कहीं से भी कर सकते हैं, बट जो उसका rule रहेगा, वो वही रहेगा तो हमने देखा था, कि यह हमारा one था तो हम diminished के लिए भी यहीं से one count करेंगे और one four seven को press करेंगे तो यह हमारा one हो जाएगा दोस्तों वन, टू, त्री, और फोर, यह देखिए, वन और यह फोर, फाइब, सिक्स, सेवन्त यह one four seven को जैसे हम press करेंगे दोस्तों तो यह हमारा diminished code बन जाएगा जिसका उपियोग ज्यादातर horror movie में अलग ही sound effect लाने के लिए किया जाता है horror movie में diminished code अगर हम यहाँ से देखेंगे तो one, two, three, four, five, six, seven यहाँ से one, two, three, four, five, six, seven इस तरीके से आप कहीं से भी one, four, seven count करेंगे तो आपको मिलेगा diminished code ओके दोस्तों अब आते हैं सस्टू, सस्टू code के बारे में हम आपको बताएंगे तो सस्टू का जो काउंटिंग सिस्टम है वो रहेगा one, three, eight one, two, three, four, five, six, seven, eight यह है दोस्तों सस्टू सस्टू के लिए हमको one, three और eight को प्रेस करना होगा तो हमें मिलेगा सस्टू code अब आजाते हैं सस्ट फोर जेस्ट उसका थोड़ा सा अपोजिट है दोस्तों उसके लिए हमें करना होगा सस्टू के लिए one, six, eight one, two, three, four, five, six seven, eight यह one और यह six और यह eight यह हो जाएगा दोस्तों सस्टू अब जो next code है हमारा augmented code यह भी इसको counting में हम देखेंगे तो इस कराएगा one, five और nine तो हमारा one है one, two, three, four, five यह हमने पकड़ लिया one और five को six, seven, eight और यह nine अब देखेंगे अगर हम इसको one, five, eight अगर पकड़ेंगे तो वह हो जाएगा major और one इधर nine कर देंगे तो तो augmented हो जाएगा अब देखेंगे इसका sound effect जहाँ पे ऐसा sound यूज करते हैं वहाँ पे यह code का यूज होता है augmented code कहते हैं इसको जिसका counting अगर आप देखेंगे तो one, five, nine है दोस्तो ऐसे जहाँ पे भी sound मिले आपको तो समझ जाएगा कि वहाँ पे augmented code का यूज हुआ है जिसका numbering और counting है one, five, nine अब आईए दोस्तो हम चलते हैं minor seventh के बारे में minor seventh तो हमारा जो minor बनेगा तो one, four, eight minor रहेगा one, four, eight minor अब इसके बाद हमको कर देना होगा eleven को press one और यह four और यह eight nine, ten, eleven यह हमारा four है one और यह eight और यह eleven यह हो गए हमारा minor seventh minor seventh है दोस्तों अब अगर major seventh की बात करें तो major के लिए हमको कुछ नहीं करना होगा इस four को pipe में लाना होगा इस pipe में तो यह हो जाएगा major seventh यह देखिए major seventh दोस्तों हमने अपने पुराने वीडियो में major और minor बता रखा है अभी भी आप देख लिए कि minor one four eight होता है और major one five eight होता है लेकिन उसमें कुछ extra सीजे बताएगा है दोस्तों जो कि उनका relation हमने बताया है अपने पुराने वीडियो में पिछले वीडियो में अगर आपने अभी तक हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं और जान सकते हैं कि major code का जो relative code है वो कौन-कौन से है और minor code के relative code वो कौन-कौन से है तो दोस्तों मैं अपने अगले वीडियो में बताऊंगा कि आप इसमें singing करते हुए किस तरीके से code को पकड़ेंगे बिना किसी परिसानी के बहुत ही सरल तरीका से आप पकड़ सकते हैं only ये three finger से सारे codes को use करेंगे और आप गाना को play कर सकते हैं और गा भी सकते हैं तो देखना ना भूले दोस्तों हमारा अगला वीडियो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद